प्रणाम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मैं अंकित शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Physics Guru में, जहां पढ़ते हैं हम ग्रेजुएशन के लिए Physics, Chemistry और Mathematics। और ये सिक्स सेम की Physics की क्लास है जिसमें हम Analog Electronic Circuits, जो आपकी सेकंड बुक है उसका पार्ट है, उसके यूनिट वन पढ़ रहे हैं सेमीकंडक्टर जंक्शन, जिसका लेक्चर नंबर थ्री है। लेक्चर नंबर वन में बेसिक्स पढ़ाया था, टू में भी ऐसी हुआ था, और थ्री में क्या है आपका electron density in Conduction band। मैं आपको वैलेंस बैंड भी बता चुका था क्या होता है, और Conduction band भी लेक्चर नंबर वन में, तो उसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो हमें यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी लेनी है, तो आपको कुछ लास्ट क्लास के मतलब लास्ट सेमेस्टर के कुछ फॉर्मूले हैं जिसमें डेंसिटी ऑफ स्टेट आपको पता होना चाहिए क्या होता था। फिफ्थ सेमेस्टर में सब हमने डिस्कशन किया था, तो उससे रिलेटेड आज की क्लास में हम चर्चा करेंगे। दूसरा, आपको फर्मी एनर्जी का पता होना चाहिए। फर्मी एनर्जी को चांद मेरे यू एफ भी लिख सकते हैं और ई एफ भी लिख सकते हैं। तो अलग-अलग बुक में अलग-अलग तरीके से रिप्रेजेंट कर रखा है। गोला बड़ा ज्यादा ही मोटा बन गया कुछ, इसे रफ करते हैं पहले, ठीक। तो फर्मी एनर्जी को यू एफ भी लिख सकते हैं और ई एफ भी लिख सकते हैं। आज डिजिटल बोर्ड कैसे दिक्कत कर रहा है, तो यहाँ पर हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। हेडिंग देख सकते हैं, electron density in Conduction band के नाम से आ सकता है, number of electrons in Conduction band आ सकता है, या concentration of electrons in Conduction band आ सकता है। ये आपको पता है। नीचे है हमारा ये वैलेंस बैंड है और ये ऊपर Conduction band है। वैलेंस बैंड में वो इलेक्ट्रॉन होता है जो ये पेन मैंने, अच्छा ये इस वजह से सीबी, क्योंकि मैंने यहाँ पे पेन अल्फाबेट वाला सेलेक्ट किया हुआ है। इतनी देर से मैं सोच रहा है मामला गड़बड़ क्यों हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे समझो, अगर हम थर्मल इक्विलिब्रियम की बात करें, इन थर्मल इक्विलिब्रियम तापीय साम्यावस्था में the number of electrons per unit volume in a range between E to E plus D above EC in Conduction band is given by. अगर हम थर्मल इक्विलिब्रियम की बात करें तो जो आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं या एनर्जी देते हो तो वे ऊपर की तरफ दौड़ते हैं। जब ऊपर की तरफ दौड़ेंगे तो नंबर में परिवर्तन होगा। और ये हमने मान लिया, ये आपका बीच में मान लिया क्या होता ही है, बीच में फर्मी लेवल होता है और यहां से आपका एक Conduction लेवल शुरू होता है। इससे ऊपर जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या है वो इस फॉर्मूले से दी जाती है। फॉर्मूला आपके फिफ्थ सेमेस्टर में भी था, D N number of electron बराबर डी एफ ई डी। नहीं पता तो याद रख लो। डी क्या है, अभी मैं थोड़ी देर पहले बोल रहा था density of state, your D is the density of state. आपको नहीं पता क्या है, यूट्यूब पे टाइप करना density of state by Physics Guru, तो आपके निकल के आ जाएगा। मैंने खुद ने कराया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ भी है density of state defined as the total number of allowed electronic state per unit volume and F is the Fermi Dirac distribution representing the probability of occupation of the state with energy E. Sir हमारी समझ में नहीं आई, ये तो आप या हिंदी बता रहे हो या आप कंप्लीट इंग्लिश पढ़ रहे हो। बेटा ध्यान से सुनो, ये लैंग्वेज इतनी इजी इस्तेमाल की गई है, इसमें ही सारी बात छुपी हुई है। क्या है डेंसिटी ऑफ स्टेट, क्या है defined as the total number of allowed electronic state, यानी कि जो अलाउड स्टेट है वो टोटल नंबर अपॉन में टोटल वॉल्यूम। सर डिटेल में समझाओ, डिटेल का तो समय नहीं है क्योंकि मैं पहले करा चुका हूं, लेकिन आपको सिंपल सा बता दूं डेंसिटी क्या होती है, घनत्व, मास अपॉन वॉल्यूम, मास कितना जितना बॉडी का हो, तो सेम यहाँ ही है। क्या है the total number of allowed electronic state, जो इलेक्ट्रॉनों को जाने के लिए स्टेट अलाउड है, यहां तक मान लो, यहां तक, ये अपॉन टोटल वॉल्यूम। सर कैसे, देखो समझो एक बार और, इरेजर को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। मान लो यहां तक अलाउड है, ठीक है, तो स्टेट तो ये होगी, ये तो आ गया ऊपर और टोटल वॉल्यूम ये हो गया, तो जितनी अलाउड है वे ऊपर और टोटल वॉल्यूम नीचे, क्या बन गया डेंसिटी ऑफ स्टेट। अब आई समझ में सर आ गई। और एफ ई क्या है, आपने लास्ट क्लास में फर्मी डिराक का लॉ पढ़ा था, तो उसका फॉर्मूला ये है ना, F equals to one upon E की power E minus E F upon K T plus one. आपको ये भी पता होना चाहिए beta equals to one upon K T होता है, लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा था हमने, हालांकि अभी इसका यूज नहीं है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए एमसीक्यू वालों को। और डेंसिटी ऑफ स्टेट का फॉर्मूला ये होता है। सर ये कहां से फॉर्मूले आ रहे हैं चांद मेरे, आपकी बुक से आ रहे हैं लास्ट सेमेस्टर से। क्या density of state equals to one upon two pi square two M E star. Star क्या है बेटा, रिड्यूस्ड मास या इफेक्टिव मास, क्यों इलेक्ट्रॉनों का एक मास होता है रेस्ट में, एक मास होता है मोशन में, ये आपने पढ़ा था रिलेटिविटी में, एम बराबर M naught upon under root one minus V square upon C square, ये वाला। तो यहाँ पे हमने एम ना लेकर एम ई स्टार लिया, यानी कि जो भी मास उस टाइम इफेक्टिव होगा वो वाला मास। तो हमने लिखा हुआ है where we replace the free electron mass M E by effective mass M E star of electron, electron के इफेक्टिव मास से बदल दिया। और एफ ई आपको पता है कितना होता है, वन अपॉन ई क्या है टोटल एनर्जी, और ई एफ क्या है फर्मी एनर्जी। लास्ट डेरिवेशन में ये यू एफ मान के कराया था, वो आपकी इच्छा है, मैंने डेरिवेशन से पहले बोल दिया था कि फर्मी एनर्जी को ई एफ भी लिख सकते हैं और यू एफ भी लिख सकते हैं, इसमें आपको कोई भी दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो ई की power E minus E F upon K T plus one. अब देखो यहाँ पे जो ई माइनस ई एफ है वो के टी से बहुत बड़ा है। सर के टी से बड़ा कैसे, ये आप अपने पास से मान रहे हैं या है? बेटा टी क्या है, एक थर्मल इक्विलिब्रियम वाला टेम्परेचर है, और क्या है, के क्या है, एक कांस्टेंट है, वेव नंबर भी बोलते हैं, पर वो अलग चीज है, आपको इसमें नहीं घुसाना। जब इन दोनों की मल्टीप्लाई करी जाती है तो और छोटी वैल्यू मिलती है, जो इससे तो बहुत छोटी होगी। अब अगर हम, अगर हम ये तो बहुत बड़ी वैल्यू है, बड़ी वैल्यू को छोटी वैल्यू से डिवाइड कर रहे हैं तो एक बड़ी वैल्यू मिलती है, तो ये वैल्यू वन से बड़ी होगी की power E minus E F upon K T. So in the value of F E we can neglect one. Sir one क्यों नेग्लेक्ट करेंगे? अबे यार ये वैल्यू बहुत बड़ी है ये वाली, तो मैं डिटेल में सारी चीजें बता देंगे। इरेजर सेलेक्ट नहीं हुई हो, देखो समझो, ये सब पहले रब करता हूं। टुडू टुडू पप्पी पावर है, एक कार्टून आता था पहले, देखते थे सर। यहाँ तो B.Sc नहीं लंका लगा रखी, कार्टून क्या देखेंगे, B.Sc नहीं भूत बना दिया हमारा तो। देखो चांद मेरे, अगर मेरे पास समुद्र है, समुद्र से मैं एक बाल्टी पानी निकाल लूं, कुछ फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा ना। लेकिन मेरे पास एक टब पानी है, उसमें से एक बाल्टी निकाल लूं, बहुत फर्क पड़ेगा। इसीलिए हमने पहले ये दिखाया कि ये वैल्यू बहुत बड़ी वैल्यू है, तो इसमें वन रहे या ना रहे तो वन से कोई भी फर्क नहीं पड़ता। अब तो पहले ये वाली चीज मैंने ये यहाँ पे समझाने की कोशिश की है, बुक में नहीं बताया गया। ये, ये वैल्यू जो है ये केटी से बहुत बड़ी है, तो अगर हम इस वैल्यू को लें ये वन से बहुत बड़ी बैठेगी, तो वन यहाँ पे कोई स्पेशल वैल्यू ऐड नहीं कर रहा, तो हमारी कैलकुलेशन में वन आगे दिक्कत करता, तो इसलिए हमने वन को क्या कर दिया, नेग्लेक्ट। तो एफ ई की वैल्यू क्या होगी, वन अपॉन ई, ई की power E minus E F upon K T, बस वन यहाँ छोड़ दिया। अब ये पावर प्लस में थी, ऊपर जाके क्या होगी, माइनस में। वन अपॉन था, ऊपर जाके पावर किसमें, अरे वन अपॉन एक्स है, किसके बराबर है, इसके बराबर नहीं है, या वन अपॉन एक्स स्क्वायर है, किसके बराबर है, इसके बराबर नहीं होता, पावर ऊपर जाके माइनस में। तो देखो वन अपॉन है, पावर ऊपर गई तो देखो किसमें होगी, माइनस में होगी। तो मेरे पास डी ई की वैल्यू भी पता है, एफ ई की वैल्यू भी पता है, दोनों वैल्यू पकड़ूंगा और इक्वेशन नंबर वन में चिपका दूंगा। नेक्स्ट हमने पेज पे यही किया हुआ है, देखो हमने कुछ नहीं करा, डी की वैल्यू ये थी, देखो सेम ये है, ई किसके बराबर है, ई माइनस ई सी के। सर ई माइनस ई सी के ऐसे कैसे, देखो घबरा घबराए मत करो। D one upon two pi square M E, ये कहां से आ गया? अरे यार इतनी इतनी चीजों पर ध्यान नहीं देते। ये है एच कट, एच कट या इसे एच बार भी बोलते हैं, ये किसके बराबर होता है? इरेजर ही सेलेक्ट है, क्या है ये? एच कट, ये किसके बराबर होता है? एच अपॉन टू पाई के। तो एच कट का स्क्वायर क्या लिखा जा सकता है? H square upon four pi square लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकते हो सर। तो यही तो लिखा है H square upon four pi square A की पावर थ्री बाई टू, योरा की power three by two into E की पावर वन बाई टू। यहाँ जो एनर्जी है, ये फॉर्मूला लिखा था मैंने बेटा, क्या लिखा था? फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूले में जब वैल्यू लिखेंगे तो एनर्जी कितनी है, हम इस खाली स्टेट की टोटल की एनर्जी ई है, यहाँ की तक की ई सी है, तो ऊपर स्टेट की कितनी बच गई? ई माइनस ई सी ना बच गई, टोटल की ई, ई में से कितनी घटा दूं ई सी, तो क्या इसी स्टेट की ना बच गई? सर मैं नहीं समझा। देखो हमें डेंसिटी ऑफ स्टेट निकालनी है, क्या निकालनी है? Density of state. और डेंसिटी ऑफ स्टेट क्या होता है? अलाउड अपॉन टोटल। तो अलाउड तो यही है, तो अगर मैं टोटल में से ई में से ईसी घटा दूं तो क्या ये वाली एनर्जी रेंज ना निकल जाएगी? मुझे इस टोटल तो ई है और यहां तक ईसी है, तो अगर मैं टोटल में से इतनी घटा दूं तो क्या ये वाला हिस्सा ना बचेगा? तो इस वजह से एनर्जी की जगह क्या वैल्यू आएगी? ई माइनस ई सी। ये मत सोचना कहाँ गया ई माइनस ई सी कि ये वाली वैल्यू है, ये तो फॉर्मूला लिखा था, अब फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके यहाँ पे आ गई। तो डी इक्वल्स टू, अब आप देखना सीधी सी दो तीन चार, दो की पावर थ्री बाई टू कितना हो गया, दो की पावर थ्री, दो दूनी चार दूनी आठ हो गया, upon two M E H eight हो गया, एच स्क्वायर अपॉन फोर का under root one by two है तो टू हो गया, क्या हो गया टू हो गया, टू की पावर एट, तो कट किटा के कितना बच गया टू बच गया, ई माइनस ई सी की power one by two. Calculation समझ में आ गई, नहीं आई करके देख लेना। On putting the value of DE and F in equation first, D और एफ की वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में अब चिपका दो, डी और एफ की। अब मैंने यहाँ पे क्या करा, ठाई और वैल्यू चिपका दी, D N equals to D E की वैल्यू ये रही, एफ ई की वैल्यू ये रही, D E as it is. For n we have to integrate it from energy range EC to infinity. हमें इसमें ही तो निकालने एन कितने हैं इस एनर्जी रेंज में, तो ईसी से लेके ऊपर जितने भी हैं, तो ईसी से लेके अनंत तक, तो एनर्जी रेंज कहां से इंटीग्रेट होगा, ईसी से अनंत तक। यो तो कांस्टेंट, यो भी कांस्टेंट आ गया, यो रहा, यो रहा, यो ई की power E F upon K T, यो भी कांस्टेंट, बचेगा क्या, बचेगा क्या, ई माइनस ई सी की पावर वन बाई टू और ई की power minus E by K two. लिख लिया, नो दिक्कत सर, दिक्कत तो बहुत है, ये इतने खतरनाक डेरिवेशन bsc में आएंगे तो हम कैसे करेंगे। ऑब्जेक्टिव वालों को केवल रिजल्ट याद रखना है। देखो बेटा इसे क्या लिख लूंगा मैं, ई की पावर E F upon K T minus E की power minus E upon K T. तो ये तो कॉमन आ गया ना, ये रहा ई एफ, क्योंकि मुझे इंटीग्रेशन तो एनर्जी का करना, तो जिन जिन में एनर्जी आ रहा बस वही टर्म तो अंदर रखूंगा। अब हमने क्या करा, ई माइनस ई सी को एक्स मान लिया, तो यहां से ई की वैल्यू क्या आ गई, उधर जाके प्लस का हो गया ई सी प्लस एक्स। अब लिमिट चेंज करूंगा, अगर ई ई सी के बराबर है, ई किसके बराबर है, ई सी के, ई ई सी के बराबर तो कट के एक्स जीरो हो जाएगा, या ई इन्फिनिटी के बराबर है तो भैया इन्फिनिटी में तो कुछ भी घटा लो इन्फिनिटी रहता है, तो इन्फिनिटी, तो लिमिट कहां से आ गई, जीरो से इन्फिनिटी तक आगे, लिमिट जीरो से इन्फिनिटी तक। और ई माइनस ई सी की जगह क्या आ गया, एक्स आ गया, एक्स की पावर वन बाई टू, और ई की पावर माइनस ई की जगह क्या, ई सी प्लस एक्स, ई की जगह क्या आ गया, E C plus X upon K T D. अब आपको याद हो मैथ का थोड़ा सा, ये क्या बन गया, गामा फंक्शन, याद है कुछ, इसकी वैल्यू क्या होती थी, इसका जब सोल्व करके सीधा रिजल्ट ये आता था, ये लिखा हुआ x की पावर वन बाई टू ई की power minus x upon K T की value under root pi by two K T की पावर वन बाई टू। याद है कुछ रिजल्ट? यहाँ पे थोड़ा सा मिसमैच हो गया था, अबे यार थोड़ा सा आज दिक्कत कर रहा है ये, क्या देखो under root pi by two into K T की पावर थ्री बाई टू, ये होती है इसकी वैल्यू गामा फंक्शन की। तो ये एज इट इज, ये एज इट इज, ये एज इट इज, और जब इसे सोल्व करा तो ये ना आ गया under root pi by two K T by two. यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस था तो मैंने इस वजह से लिख दिया। जब इसे सोल्व करा पूरे को आप इजीली सोल्व कर लोगे तो मुझे ये सारी वैल्यू मिली। सर कैसे? अरे पाई बाई टू यहाँ कितना है, टू, टू और टू इसका under root pi by two वाले का तो चार हो गया। सुन लो कैलकुलेशन बता रहा हूँ, चार हो गया। यहाँ पाई और अंडर रूट पाई, पाई और पाई की पावर वन बाई टू तो पाई की पावर थ्री बाई टू हो गया। इसे अंदर ब्रैकेट में लिख दिया एम ई ऐसा कैसा ही। देखो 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 के टी की पावर थ्री बाई टू ये हो रहा, तो के टी भी थ्री बाई टू के अंदर आ गया, ये सारी वैल्यू अंदर आ गई। यहाँ पे क्या बचा, ई की पावर ई एफ और ई सी, ई की power E F minus E C upon K T. अब समझ गए, कैलकुलेशन भी मैंने आपको दिखा दी कैसे होगी, थोड़ी सी घिचपिच हो रही है लेकिन समझ में आ गई होगी आपके। अब देखो इसे थोड़ा सा सोल्व करते हैं। अब इसे क्या है, एट की पावर थ्री बाई टू, तो मैं बाहर लूं आई एट के क्यूब लूंगा, एट की क्यूब लूंगा और फिर इसका अंडर रूट लूंगा, बेसिक सी चीज है। तो जब आठ बाहर आ जाएगा और दो अंदर बचेगा, कोई दिक्कत नहीं, थ्री बाई टू, बाकी सारी वैल्यू एज इट इज। ये ई की power E F minus E C upon K T, सारी वैल्यू एज इट इज। चार से कट गया, चार दूनी आठ, दो, दो pi M E star K T three by two, ये सारी value as it is. N equals to, कहाँ गया चांद मेरे, एक पेज एक्स्ट्रा हो गया, ये रहा। दो बचा था, ये two pi M E K T ऐसा का ऐसा ही सारा एज इट इज। अब इस सारी वैल्यू को क्या मान लिया, एनसी, वेयर एनसी बराबर इतना, एन बराबर एनसी। लो ये था, एन क्या था, concentration of electron in Conduction band. ये आपका फॉर्मूला आ गया। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट तो आपने पहले ले लिया होगा, अब तो खिचड़ी बनी पड़ी है, ठीक है। कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में बताना। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, प्रणाम, शुभ संध्या।